कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से हमें ये वीडियो दोबारा अपलोड करनी पड़ रही है। जिन्होंने देख ली हो, कृपया कमेंट में गाली ना दें और डिसलाइक ना दबाएँ।
आदर आदाब अभिनंदन आभार। मैं अमिताभ बच्चन आपका स्वागत करता हूँ और शुरू करता हूँ।
Hello and welcome to Carkhana. दोस्तों, मेरा नाम है क्रिश मेहरा और आपके लिए नई वीडियो लेके आया हूँ। नहीं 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 भैया, नहीं नहीं नहीं, इसमें कुछ पंच की कोई दूसरी ऐसी कोई लीक वाली वीडियो नहीं आ रही है, बट हाँ कुछ इन्फॉर्मेशन के लिए आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ। देखिए, हम सबको पता है कि TATA PUNCH अभी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को लॉन्च होने वाली है, जिसका ऑफिशियली रिलीज़ निकल जाएगा, आ जाएगी, लॉन्च हो जाएगी। वैसे तो चोरी चोरी सबने डाल ही रखी है, हमने भी डाल रखी है, सबने डाल रखी है, है ना, है ना, है ना। चलो कोई बात नहीं, चलो अब हम इसमें बात करने आए हैं इस गाड़ी में हमें क्या-क्या मिलेगा वो हम बाद में बात करेंगे, लेकिन हम पहले स्टार्ट करेंगे कि इस गाड़ी में हमें क्या-क्या नहीं मिलने वाला है। ठीक है, हम लोग बहुत टाइम से इस गाड़ी का वेट कर रहे हैं और जानना चाहते हैं कि भाई ये गाड़ी में क्या-क्या है। ये तो ऑलमोस्ट सभी यूट्यूबर्स ने इसके बारे में बात करनी है, लेकिन शायद ही कुछ यूट्यूबर्स होंगे जिन्होंने इसके बारे में बात करी होगी कि इस गाड़ी में हमें क्या-क्या नहीं मिलने वाला है। देखिए, सबसे पहले मैं उन लोगों को बता दूं कि ये कोई हेट वीडियो नहीं है भाई, मैं TATA PUNCH से खुद ही बहुत प्यार करता हूँ, यानी कि ये मॉडल मुझे बहुत पसंद है और मैं उसका ऑलमोस्ट एक या डेढ़ साल से इसका वेट कर रहा था। तो ऐसा मत समझना कि मैं इससे नफरत कर रहा हूँ, बट मैं सिर्फ वो बातें करूँगा जो इस गाड़ी में हमें नहीं मिल रही है और जिसकी expectations हमने कर रखी थी। और ये सिर्फ मेरे अपने खुद के विचार नहीं है भाई, इतनी सारी जो मेरे जो Viewers हैं उनके ही क्वेश्चंस हैं। ठीक,
एक बार ये ध्यान से सुन लो, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये मेरी expectations नहीं है, ये हमारे Viewers की expectations थी कि इसमें 18 इंच के एलॉय आएंगे।
ठीक है, अलग-अलग वीडियोस पर उन्होंने अलग-अलग क्वेश्चंस किए थे, तो अब उनको आंसर देने का टाइम आ गया है। तो ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है, आप लोगों के लिए। आपको भी पता होना चाहिए अगर आप गाड़ी बुक कराने की सोच रहे हैं तो इस गाड़ी में क्या-क्या मिल रहा है, उसके साथ क्या-क्या नहीं मिलेगा, तो ये सब आप इस वीडियो में जान लीजिए इस छोटे से इंट्रो के बाद। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए पहले सीधा हम स्टार्ट करते हैं कि भाई इस गाड़ी में हमें क्या-क्या नहीं मिलने वाला है। तो आपको बता दूं कि इसमें आपको सीएनजी इंजन, डीजल इंजन या फिर टर्बो इंजन नहीं मिलने वाला है, जिसके बहुत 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 ज़्यादा इसके क्वेश्चंस आए थे कि इसमें ये सब मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, सीएनजी आएगी तो मज़ा आ जाएगा। बट दोस्तों थोड़ी सी निराशा वाली बात है कि यहाँ पर आपको ये सब नहीं मिलने वाला है। कई लोग ये पूछ रहे थे कि इसमें 1.5 लीटर इंजन आएगा, वो नहीं आएगा भाई, पहले ही बता देता हूँ। कई कुछ लोग, या मैं भी बोलूँगा कि भाई पहले मेरे को भी लग रहा था कि टू हंड्रेड एन एम, जो इसका जो टॉर्क होगा वो मिलेगा, बट ये नहीं मिलने वाला है, आपको ये भी बता रहा हूँ मैं। 18 इंच के एलॉय व्हील्स बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो नहीं आने वाला है।
और ऐसा मैं नहीं सोच रहा था, मेरे Viewers सोच रहे थे। फिर से अपने कान खोल के सुन लो नेगेटिव कमेंट वालों।
फ्रंट आर्म रेस्ट भी आपको नहीं मिलने वाला है, बट आपको चिंता करने की बात नहीं है। अगर आप पंच खरीद रहे हो और उसमें फ्रंट आर्म रेस्ट नहीं है, या फिर आपके पास कोई दूसरी गाड़ी हो जिसमें आर्म रेस्ट नहीं है, तो ये ध्यान से सुन लो कि आपको वो आर्म रेस्ट तो यार मैं दिलवा सकता हूँ यार, वो भी कम कीमत में, यानी कि होलसेल रेट से आपको ये आपको दिलवा सकता हूँ आर्मरेस्ट। अगर आर्मरेस्ट वाली वीडियो देखनी है तो ऊपर आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, हमने इसके लिए वीडियो बनाई हुई है। आर्मरेस्ट किसी भी गाड़ी का, यानी कि Universal Armrest अपनी कार में लगवा सकते हैं। ठीक है, चलो ऐड को अब मारते हैं गोली। हम्म, चलिए अब हम क्या बात कर रहे थे, इसमें और क्या क्या नहीं मिलने वाला। तो इसमें आपको फुल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी नहीं मिलने वाला है, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग व्हील नहीं मिलेगा, rear AC vent, wireless charging, leather seats, electrically adjustable driver seat, rough mode, sports mode, hill descent control नहीं मिलने वाला है। 200 हंड्रेड एम एम ग्राउंड क्लियरेंस भी नहीं मिलने वाली है। पहले मेरे को भी था यार, हमने भी उम्मीदें लगाए रखी थी यार, हम भी इंसान ही हैं, बट बहुत सारे लोगों को यही उम्मीद थी कि 200 सौ एम एम ग्राउंड क्लियरेंस तो आएगा, बट दोस्तों वो भी हमें नहीं मिलने वाला है। ऑल व्हील डिस्क ब्रेक भी नहीं मिलने वाले हैं, ऑटो I R V M भी नहीं मिलने वाला है, डार्क एडिशन भी नहीं मिलने वाला है। भाई डार्क एडिशन आएगा लेकिन अभी नहीं आएगा, वो थोड़े टाइम के बाद आएगा जब इसकी प्रमोशन अच्छी खासी हो जाएगी तब। सनरूफ नहीं मिलने वाला है, स्विमिंग पूल नहीं मिलने वाला है। भाई मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लोग तो यही सोच रहे थे कि इस कम बजट वाली गाड़ी में उनको तो पता नहीं क्या क्या चाहिए, इसीलिए मैंने बोला कि इसमें स्विमिंग पूल भी नहीं मिलेगा। सनरूफ की उम्मीद बहुत लोग कर रहे थे,
इसमें सनरूफ आ रहा है कि नहीं आ रहा है सर? इसमें सनरूफ आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
बताओ तो भैया नहीं आ रहा है। तो चलो ये तो थी एक तरह से इसकी नेगेटिव पॉइंट्स, जो कि नेगेटिव नहीं है बट ठीक है, इस गाड़ी में नहीं है भाई, बजट के अकॉर्डिंग आपको चलना पड़ेगा, सब कुछ देखना पड़ता है। सस्ती गाड़ी निकाली है, सब कुछ तो नहीं दे सकते ना, टाटा हैरियर या फिर टाटा सफारी तो नहीं दे सकते ना, समझो समझो, है ना, है ना, है ना, सही बोल रहा हूँ ना। चलो कोई बात नहीं। अब हम बात करते हैं इस गाड़ी में आपको क्या क्या मिलने वाला है, तो उस विस्तार पूर्वक आपको चलिए यहाँ से बता देते हैं।
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
सबसे पहले इसमें आपको मिलेगा naturally aspirated 1.2 litre petrol engine, जो कि 3 सिलेंडर इंजन के साथ आएगा, इस जो कि आपको 86 पीएस की पावर और 113 एनएम टॉर्क जनरेट करके दे देगा। ये गाड़ी आपको 5 स्पीड मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन में, यानी कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिल जाएगी। एलईडी डीआरएल लाइट्स मिल जाएंगे फॉलो मी होम लैम्प्स के साथ। हेलोजन एंड प्रोजेक्टर लाइट्स आपको इसमें मिल जाएंगी, हेलोजन फॉग लाइट्स आपको मिल जाएंगी, एलईडी टेल लाइट्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, रियर कैमरा मिल जाएगा, रियर पार्किंग सेंसर्स मिल जाएगा, रेन सेंसर वाइपर्स मिल जाएंगे, रियर एंड फ्रंट में डिफॉगर्स भी मिल जाएंगे, वाइपर मिल जाएगा, वॉशर मिल जाएगा, व्हील आर्चेस विद क्लैडिंग्स, यानी कि बड़ी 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 क्लैडिंग्स आपको मिल रही हैं, कुछ लोगों को पसंद है कुछ को नहीं है, खैर ये मिल रही है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको 187 एमएम का मिलने वाला है, जो कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था। रिक्वेस्ट सेंसर आपको इसके डोज में मिल जाएगा। टॉप मॉडल में आपको स्मार्ट की मिल जाएगी, जैसे कि आपको नेक्सॉन, हैरियर, सफारी, ऑल्ट्रोज में मिल जाती है। अब अंदर हमें क्या क्या मिलेगा वो बता देते हैं। तो अंदर आपको मिलने वाला है गाड़ी के इंटीरियर में पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिलने वाला है, इको एंड सिटी मोड मिलने वाले हैं, दो मोड मिलेंगे। उसके बाद आपको मिलने वाला है steering mounted controls, cruise control, idle start stop button. Cluster में आपको सेमी डिजिटल एनालॉग मिलने वाला है, टिल्टेड स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, साथ में आपको लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा। सेवन इंच की हरमन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलने वाला है, टच स्क्रीन सिस्टम होगा। और बहुत लोगों का क्वेश्चन था कि भाई इसमें I R A आ रहा है नहीं आ रहा है। आपको बता दूं कि इसमें 27 कनेक्टेड कार फीचर्स के साथ I R A function आएगा। 4 स्पीकर एंड 4 ट्विटर का आपको इसमें सेट मिलने वाला है। 12 वॉट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल भी आपको मिल जाएगा। Electrically auto adjustable and retraceable O R V Ms मिल जाएंगे। मैनुअल I R V M मिल जाएगा। ऑल डोर पावर विंडोज़ मिल जाएंगी। फैब्रिक सीट्स मिल जाएंगी। एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएगा। Manual driver seat adjuster, partial tray, 366 litre का बूट स्पेस। बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं 336 या फिर 366। आपको बता दूं कि 366, 366 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा।
हमारे एक व्यूअर ने तो ये भी पूछ लिया कि
क्या हम इसमें लाश डाल सकते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल डाल सकते हो।
I am really gonna enjoy this.
A M T creep mode मिलने वाला है, ट्रैक्शन प्रो मोड भी मिलेगा, डायना प्रो टेक्नोलॉजी मिलेगी एंड रियर में आपको ऑलमोस्ट फ्लैट फ्लोर मिलने वाला है। तो ये सारे जो क्वेश्चंस थे ये बहुत सारे लोग पूछ रहे थे। साथ में आपको यहाँ पर रियर सीट्स पे भी, अ, जो हैंड रेस्ट है वो आपको मिल जाएगा। और बहुत लोग पूछ रहे थे भाई पीछे वाली सीट्स पे कितना क्या कंफर्ट है नहीं है। आपको बता दूं कि काफ़ी अच्छी सीट्स हैं इसकी और आपको लेग रूम अच्छा मिलेगा। इतनी छोटी भी गाड़ी नहीं है। आपको बता दूं कि ये ऑल्ट्रोज़ से छोटी है, नेक्सॉन से छोटी है लेंथ वाइज, लेकिन हाइट वाइज ये उन दोनों गाड़ियों से ऊंची है। कैन यू इमेजिन, ये नेक्सॉन से भी ऊंची है। और आपको बता दूं कि इसकी जो लेंथ है ना, ऑलमोस्ट आप ये बोल सकते हो कि स्विफ्ट के बराबर रहने वाली है। तो स्विफ्ट में भी देखिए जगह कम नहीं है, तो उसी के बराबर इसकी जो लेंथ है वो रहने वाली है। तो देखिए हमें ये सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि एक कम बजट की गाड़ी है। बहुत लोग क्योंकि पूछ रहे थे ना भाई कितने से स्टार्ट है, तो अभी तक जो लीक्स निकल के आ रही हैं वो यही निकल के आ रही हैं कि इसका जो, जो स्टार्टिंग प्राइस होगा, यानी कि बेस मॉडल का प्राइस होगा, वो होगा 499 से स्टार्ट हो सकता है, यानी कि चार लाख निन्यानवे हज़ार, पाँच लाख के अराउंड आप समझ सकते हो। तो 5 लाख रुपए से इसका बेस मॉडल शुरू हो जाएगा। और जितनी भी चीज़ें हमने आपको उसमें बताई हैं कि इसमें है नहीं है, तो ये सब आपको बता दूं कि टॉप वेरिएंट के अकॉर्डिंग हमने आपको बताया है। फिर से आप पूछोगे, बहुत जने पूछते हैं कि भैया आपने कौन सा मॉडल का बताया, तो आपको बता दूं कि टॉप मॉडल के हिसाब से बताया। लेकिन जब इसका जब नीचे के वेरिएंट आना शुरू होंगे तो उसमें ऑब्वियसली चीज़ें जो होंगी वो घट होनी शुरू हो जाएंगी, यानी कि कम होंगी, इतनी सारी चीज़ें इसमें नहीं भी मिलेंगी, है ना। तो ये सब चीज़ों का आप ध्यान ज़रूर रखना और अपनी राय ज़रूर देना कि यार आपको ये वीडियो कैसी लगी। और इसमें कोई बाय मिस्टेक मुझसे कोई, कोई, कोई पॉइंट छूट गया हो तो वो आप हमें कमेंट करके याद दिला सकते हो। उसको नई वीडियो में हम जब नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें उस चीज़ को मेंशन ज़रूर करेंगे और हम आपके आभारी रहेंगे। तो ठीक है मेरे दोस्तों, चैनल हमारा छोटा है, आपको पता है ना क्या करना है। देखिए इसमें डिसलाइक करने वाली तो कोई बात ही नहीं है, कोई ऐसी हमने कोई बात बोली ही नहीं है, है ना। तो फिर तो इसको आप यार लाइक भी कर देना वीडियो को और सब्सक्राइब भी कर देना। और अगर आपको TATA PUNCH से रिलेटेड कोई भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है, कोई पिक्स मिलती है, कोई वीडियोस मिलती है, तो आपको क्या करना है आपको पता है, उसे भेजना है हमारे दिए हुए ईमेल आईडी पे, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहाँ से आप इसको भेज सकते हो, या फिर आपको WhatsApp नंबर मिल जाएगा मेरा खुद का पर्सनल, ठीक है, तो आप उस WhatsApp पे भी उसको आप सेंड कर सकते हो। तो दोस्तों फटाफट अपना अपना काम कर दीजिए, मैंने अपना काम कर दिया। आपको वीडियो लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो।
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.